Education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान के second round counseling का शेड्यूल आ चुका है और इस बार सबसे बड़ा चेंजिंग ये है कि राजस्थान में जो second राउंड है वो ऑनलाइन हो रहा है। हमने आपको पहले ही वीडियो बना करके बता दिया था कि इस बार राजस्थान का second राउंड ऑनलाइन होगा और वो इस बार ऑनलाइन हो रहा है। इस वीडियो में हम आपको पूरा शेड्यूल बता देते हैं जो राजस्थान की वेबसाइट पर पब्लिश हो चुका है। तो सबसे पहले Seat Matrix आ जाएगा, वो 16 अगस्त 23 को Seat Matrix जारी हो जाएगा। इसके बाद में application form स्टार्ट है। आप सबको इस बात का पता है कि राजस्थान के हर राउंड में फ्रेश registration होते हैं। जिन कैंडिडेट ने अभी तक registration नहीं किया है वो कैंडिडेट फ्रेश registration कर सकते हैं, लेकिन जिन कैंडिडेट्स ने पहले registration कर दिया है उनको फ्रेश registration करने की आवश्यकता नहीं है। तो जिन कैंडिडेट्स ने application form नहीं फिल किया है उनका जो application form की स्टार्टिंग डेट है वो 16 अगस्त 23 से application form फिल कर सकते हैं। राजस्थान के application form दो पार्ट में फिल किए जाते हैं, उसमें पार्ट वन होता है, इसके बाद में पार्ट टू होता है। पार्ट वन में आप registration fees डिपॉजिट करते हैं जो टू थाउजेंड रुपीज होती है। एस सी, एस टी और जो जिनकी ढाई लाख से कम है इनकम उनकी वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज होती है जो registration fees होती है। इसके बाद लास्ट डेट है वो एप्लीकेशन fees डिपॉजिट करने की, वो नाइनटीन्थ अगस्त 23 शाम चार बजे तक है और ऑनलाइन application form फिल करने की लास्ट डेट 19 अगस्त 23 रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक है। इसके बाद में प्रोविजनल Seat Matrix आ जाएगी 23 अगस्त 23 को, क्योंकि इसमें first round का रेजिग्नेशन डेट है वो 22 अगस्त 23 है, यानी कि जिन कैंडिडेट ने first round में ज्वाइन कर रखा है और वो seat को रिजाइन करना चाहते हैं तो वो 22 अगस्त 23 तक रिजाइन कर सकते हैं। उसके बाद में जो फाइनल प्रोविजनल लिस्ट आएगी वो आएगी 23 अगस्त 23 को। उसके बाद में प्रोविजनल लिस्ट वेरिफिकेशन के लिए जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, डिफेंस पैरामिलिट्री हैं, एनआरआई हैं, उनकी लिस्ट 20 अगस्त 23 को आ जाएगी। उसके बाद उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा 22 अगस्त 23 सुबह 9 बजे और ये government डेंटल कॉलेज आरयूएचएस में होता है, सुभाष नगर, जहां पर आरयूएचएस डेंटल है। इसके बाद में प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आ जाएगी second राउंड के लिए state quota के लिए 23 अगस्त 23 को, और इसके बाद में जो पीडब्ल्यूडी डिफेंस और एनआरआई कैंडिडेट जिनके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड हो चुके हैं उनकी लिस्ट 23 अगस्त 23 को आ जाएगी यहां पर। इसके बाद में सिक्योरिटी डिपॉजिट होगा। वो जो सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है वो government की कंडीशन में, government और राजमहेश की जो कॉलेज है, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए टेन थाउजेंड होता है, SC ST OBC MBC candidate के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज डिपॉजिट होता है यहाँ पर सिक्योरिटी fees. अगर कोई कैंडिडेट private में admission लेना चाहता है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का हो, टू लाख रुपीज यहाँ डिपॉजिट करने होंगे और private डेंटल के लिए टेन थाउजेंड रुपीज यहां डिपॉजिट करने होंगे।
अब ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने first round में registration तो कर दिया था लेकिन सिक्योरिटी fees 2 लाख रुपीज या फिर ten thousand, five thousand rupees deposit नहीं करवाई थी, वो कैंडिडेट भी अभी ये अमाउंट डिपॉजिट कर सकते हैं। और ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने पहले government के लिए ट्राई किया था और अब वो private में admission लेना चाहते हैं, तो जो डिफरेंस अमाउंट है one lakh ninety thousand UR category और ईडब्ल्यूएस के लिए और 1,95,000 जो S C, S T, OBC, MBC candidate है उनके लिए है, तो वो डिपॉजिट डिफरेंस अमाउंट डिपॉजिट करके private में admission ले सकते हैं। इसके बाद चॉइस फिलिंग की जो डेट रहेगी ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त 23 से 25 अगस्त 23 रहेगी और इसमें ऑटोलॉक 25 अगस्त 23 को दोपहर 2 बजे हो जाएगा। अब इसमें चॉइसें सभी कैंडिडेट को फिल करनी है, यानी कि जो first round में चॉइसें फिल की थी वो बिल्कुल नल हो जाएंगी। यहां पर आपको फ्रेश चॉइस फिल करनी है। किन किन कैंडिडेट को चॉइस फिल करनी है? जो कैंडिडेट ज्वाइन कर चुके हैं first round की seat को और अपग्रेड लेना चाहते हैं वो फिर से चॉइस फिल करेंगे। इसके बाद जिनको seat अलॉट नहीं हुई है वो भी कैंडिडेट चॉइस फिल करेंगे और जो न्यूली रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं वो भी यहाँ चॉइस फिल करेंगे। कहने का मतलब जो कैंडिडेट second राउंड में seat लेना चाहते हैं या अपग्रेड करवाना चाहते हैं वो फ्रेश चॉइस फिल यहां पर करेंगे। तो ये कंडीशन है चॉइस फिलिंग की। अब मैं आपको यहां पर बता दूं कि ऐसे कैंडिडेट जिनको अपग्रेड नहीं चाहिए, जैसे मान लो किसी ने एसएमएस किसी को अलॉट ही ज्वाइन कर लिया, वो अपग्रेड नहीं करना चाहता, किसमें अपग्रेड करेगा वो, तो ऐसे कैंडिडेट को चॉइस फिल करने की जरूरत नहीं है। उनको जो first round की seat है वो एज it is ही रहेगी, उनको दोबारा से चॉइस फिल करने की आवश्यकता नहीं है। अब seat अलॉटमेंट हो जाएगा 20 अगस्त 23 को। इसके बाद में अलॉटमेंट लेटर 29 अगस्त 23 से 4 सितंबर 23 तक डाउनलोड कर सकते हैं। और ज्वाइनिंग का जो टाइम रहेगा 31 अगस्त 23 से लेके 4 सितंबर 23 तक रहेगा, 9 बजे से सुबह 9 बजे से शाम को 4 बजे तक। ज्वाइनिंग जिन कैंडिडेट को government की कॉलेज मिल रखी है, राजमैस की कॉलेज मिल रखी है, government की कॉलेज हैं, उनको एसएमएस medical college में एकेडमिक ब्लॉक में रिपोर्ट करना है। और जिनको आरयूएचएस डेंटल और private कॉलेज अलॉट हो रखी है उनको आरयूएचएस डेंटल जयपुर जो पानीपत में है वहां रिपोर्ट करना है। वहां पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट होंगे, बॉन्ड डिपॉजिट होंगे, एक साल की ट्यूशन fees डिपॉजिट होगी, डीडी या फिर आप फोन पे वगैरह जो भी इलेक्ट्रॉनिक मीडियम है उसके, और 2 कॉपी application form की सभी डॉक्यूमेंट्स को सेल्फ अटेस्टेड जरूरी है यहां पर। अब राउंड 1 के जो, अ, ज्वाइंट कैंडिडेट्स हैं, जो राउंड 1 के ज्वाइंट कैंडिडेट्स हैं वो कैंडिडेट्स, अ, सिर्फ fees की रिसिप्ट लेके जाएंगे। अगर उनकी, अ, seat अपग्रेड हो जाती है तो उनके डॉक्यूमेंट्स आपस में कॉलेज में ट्रांसफर हो जाएंगे, तो वो अलॉटेड कॉलेज में, अ, अपने fees की रसीद लेकर के जाएंगे। अब ऐसे कैंडिडेट जिनका राउंड 1 में अपग्रेड नहीं हुआ है उनको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, उनकी जो राउंड 1 की कॉलेज है वो एज it is रहेगी।
और क्लास शुरू होने की डेट है फर्स्ट सितंबर 23। तो इसके बारे में मैंने आपको सब कुछ समझा दिया गया, समझा दिया है। अब ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने राउंड वन ज्वाइन तो कर लिया लेकिन वो अभी रिजाइन देना चाहते हैं, वो ऑल इंडिया में जाना चाहते हैं, तो 22 अगस्त 23 तक वो रिजाइन कर सकते हैं इस seat को और वो ऑल इंडिया में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ऑल इंडिया में अपनी seat ले सकते हैं। तो ये बिल्कुल कंडीशन इसमें आप देख सकते हैं। और इसमें मैं फिर से आपको समराइज करवा देता हूं। second राउंड में जो कैंडिडेट अपग्रेड करना चाहते हैं या seat लेना चाहते हैं, उन सभी कैंडिडेट को चॉइस से फिल करना बहुत ही जरूरी है। कहीं आप ये ना सोचें कि first round में जो चॉइस फिल कर दी वही हमारी मान्य हो जाएगी, ऐसा नहीं है। सभी कैंडिडेट को चॉइसेस दोबारा से फिल करनी होगी। तो ये राजस्थान के second राउंड का शेड्यूल है और मैंने सारी कंडीशंस आपको समझा दी हैं। नेक्स्ट के वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।